नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं Web Samachar. इस वीडियो की शुरुआत हम एक सवाल से करते हैं और आपसे ये सवाल है कि इस बार का bihar विधानसभा चुनाव किन मायनों में अलग था। ये कह सकते हैं कि bihar में जितने भी चुनाव हुए उससे कैसे ये चुनाव अलग था, या फिर यूँ कहें कि देश के तमाम राज्यों में जो चुनाव हुए या फिर चाहे वो लोकसभा का चुनाव रहा हो, तो उस मामले में इस बार 2020 का bihar विधानसभा चुनाव किन मायनों में अलग रहा। आपका जवाब क्या होगा? मेरा जवाब सुन लीजिए। मेरा जवाब ये है कि इस बार का चुनाव बुनियादी मुद्दों पर लड़ा गया, ऐसे मुद्दे जो लोगों की ज़िंदगी को छूते हैं, चाहे वो रोज़गार हो, स्वास्थ्य हो, शिक्षा हो। और रोज़गार का मुद्दा सबसे अहम रहा जब तेजस्वी यादव ने 10 लाख सरकारी नौकरी की बात करी। उसके बाद पहले शुरुआती दौर में एनडीए के नेता कह रहे थे कि तेजस्वी यादव लोगों में तमंचा बांटेंगे, युवाओं को तमंचा बांटेंगे, उनमें योग्यता ही नहीं है। फिर उन्होंने कहा कि सरकार पैसे कहाँ से लाएगी, लेकिन अंततः ये मुद्दा इतना बड़ा हो गया कि वो अंततः कहने लगे कि हम भी जो है, जो सरकारी नौकरियों के पद रिक्त हैं हम उनको भरेंगे, साथ ही साथ उन्नीस लाख रोजगार का दावा कर दिया। सरकार का जैसे गठन हुआ तो ते-, तेजस्वी यादव ने कहा कि ठीक है, आप मुख्यमंत्री तो बन गए, लेकिन अब 19 लाख रोजगार और सरकारी नौकरी को भरने का वादा पूरा करिए, नहीं तो हम आंदोलन करेंगे। उसके बाद यही वो प्रेशर रहा जब नीतीश कुमार जैसे ही कैबिनेट का गठन किया तो उन्होंने एक लाख तिरपन हज़ार जो है लगभग 1.5 लाख के करीब सरकारी नौकरी देने के लिए जो है तमाम सचिवों को पत्र तक लिख दिया कैबिनेट गठन होने के बाद ही। उसी दौरान दरमियान जो है फिर से विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने 3917 पदों के लिए गैर शैक्षणिक पदों के लिए जो है नोटिफिकेशन जारी करने जा रही है। हालांकि इसकी भी स्वीकृति नहीं ली गई है, इसकी स्वीकृति ली जाएगी, लेकिन जो है अब ये प्रक्रिया जल्द शुरू होने वाली है, जिसमें 2045 जो पद हैं वो इंजीनियरिंग कॉलेज में खाली हैं और 1872 पॉलिटेक्निक कॉलेजों में जो गैर शैक्षणिक पद हैं, मतलब टीचर और प्रोफेसर्स के पद नहीं, बाकी लाइब्रेरियन हों और जो स्टाफ होते हैं जो पढ़ाते नहीं हैं, है ना, कॉलेज में सहायता करने के लिए होते हैं, उन पदों पर गैर शैक्षणिक पदों पर 3917 पदों पर बहाली होने वाली है, जिसमें इंजीनियरिंग कॉलेज में दो हज़ार दो हज़ार पैंतालीस और पॉलिटेक्निक कॉलेज में 1872 पदों पर बहाली की जानी है। इसके लिए जो है नियुक्ति की नियमावली पर कैबिनेट की स्वीकृति होगी, उसके बाद ये पूरा प्रक्रिया चल पड़ेगा। आपको बता दें कि इसके पहले 3000 शिक्षकों की बहाली की जो है प्रक्रिया वो शुरू की, की जा चुकी है, आवेदन मांगा जा चुका है, bihar लोक सेवा आयोग उसको अंजाम दे रहा है। लेकिन वहीं ये जो गैर शैक्षणिक पदों वाला जो आवेदन है, ये एग्जाम वो bihar एसएससी कह सकते हैं, bihar कर्मचारी चयन आयोग और तकनीकी सेवा आयोग इसको कंडक्ट करेगी। इसलिए आप जल्द से जल्द तैयार हो जाइए। वो तमाम ऐसे पद हैं जिन, जिन पर जो है बहाली की जानी है। इसके साथ ही अगर आप सरकारी नौकरी की तैयारी करते हैं तो आप जो है तैयारी में जुट जाएं, क्योंकि कहीं ना कहीं लोगों को डर लगने लगा था कोरोना के दौरान कि अब सरकारी नौकरी की बहाली नहीं आएगी। लेकिन ये चुनाव आपके लिए खुशकिस्मती था, आपके लिए एक अच्छा जो कहते हैं संदेश लेकर आया है कि सरकार पर कहीं ना कहीं दबाव है कि जो तीन लाख सरकारी पद रिक्त हैं उनको भरा जाएगा, इसलिए आप भी जो है तैयार रहिए। सरकार जो है इसको लेकर काफ़ी मुस्तैद है कह सकते हैं और सरकारी नौकरी निकलने की संभावना है, इसलिए आप भी जो है पूरी तैयारी में लग जाइए। तो इस तरीके से आप देखते रहिए Web Samachar. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, अगर आपको कुछ खामियां लगती हैं तो आप कमेंट करके हमें बताइए कि हम इसे कैसे सुधार सकते हैं। इसके साथ ही अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।